हेलो दोस्तों, आज हम आपको भगवान श्री कृष्ण और कुम्हार की कहानी सुनाएंगे। दोस्तों, कहानी बहुत अच्छी है, आप सभी लोग कहानी को पूरा सुनिएगा। अगर पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए कहानी की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो प्रभु श्री कृष्ण ने गोपियों के साथ बहुत सारी लीलाएं रची हैं। आप सभी लोग जानते होंगे श्री कृष्ण गोपियों की मटकियां भी फोड़ते थे, माखन चुराते थे। गोपियों गोपियां श्री कृष्ण को उलहना देती थी और उलहना लेकर यशोदा मैया के पास भी जाती थी। ऐसा बहुत बार हुआ था। एक बार की बात है कि यशोदा मैया प्रभु श्री कृष्ण के उलहनों से तंग आ गई थी। बहुत ज़्यादा गोपियां उलहना देती थी तो माता बहुत ज़्यादा क्रोध हो क्रोधित हो गई और एक छड़ी लेकर श्री कृष्ण की ओर दौड़ी। जब प्रभु ने अपनी मैया को क्रोध में देखा तो वह अपना बचाव करने के लिए भागने लगे। भागते भागते भगवान श्री कृष्ण एक कुम्हार के पास पहुंचे। कुम्हार तो अपने मिट्टी के घड़े बनाने में व्यस्त था, लेकिन जैसे ही कुम्हार ने श्री कृष्ण को देखा तो वह बहुत प्रसन्न हुआ। कुम्हार जानता था कि श्री कृष्ण साक्षात भगवान है। तब प्रभु ने कुम्हार से कहा कि कुम्हार जी, आज मेरी मैया मुझ पर बहुत क्रोधित हैं। मैया छड़ी लेकर मेरे पीछे आ रही हैं, भैया मुझे कहीं छुपा लो। तब कुम्हार ने श्री कृष्ण को एक बड़े से मटके के नीचे छिपा दिया। कुछ ही क्षणों में मैया यशोदा भी वहां आ गईं और कुम्हार से पूछने लगी, क्यों रे कुम्हार, तूने मेरे कन्हैया को कहीं देखा है क्या? कुम्हार ने कह दिया, नहीं मैया, मैंने कन्हैया को नहीं देखा। श्री कृष्ण यह सब बातें घड़े में बैठकर चुपचाप सुन रहे थे। मैया तो वहां से चली गई। अब प्रभु श्री कृष्ण ने कुम्हार से कहा, कुम्हार जी, यदि मैया चली गई हो तो मुझे इस घड़े से बाहर निकालो। कुम्हार बोला, ऐसे नहीं प्रभु जी, पहले मुझे चौरासी लाख योनियों के बंधन से मुक्त करने का वचन दो। भगवान मुस्कुराए और कहा, ठीक है, मैं तुम्हें चौरासी लाख योनियों से मुक्त करने का वचन देता हूँ, अब तो मुझे बाहर निकालो। कुम्हार कहने लगा, मुझे अकेले नहीं प्रभु जी, मेरे परिवार के सभी लोगों को भी चौरासी लाख योनियों के बंधन से मुक्त करने का वचन दोगे, तभी मैं आपको घड़े से बाहर निकालूंगा। प्रभु जी कहते हैं, चलो ठीक है, उनको भी चौरासी लाख योनियों के बंधन से मुक्त होने का मैं वचन देता हूँ, अब तो मुझे घड़े से बाहर निकाल दो। अब कुम्हार कहता है, बस प्रभु जी, एक विनती और है, उसे भी पूरा करने का वचन दे दो, तब मैं आपको घड़े से बाहर निकाल दूंगा। भगवान बोले, वो भी बता दो, क्या कहना चाहते हो? कुम्हार कहने लगा, प्रभु जी, जिस घड़े के नीचे आप छिपे हुए हो उसकी मिट्टी मेरे बैलों के ऊपर लाद के लाई गई है। अब मेरे इन बैलों को भी चौरासी के बंधनों से मुक्त करने का वचन दीजिए। भगवान ने कुम्हार के प्रेम पर प्रसन्न होकर उन बैलों को भी चौरासी लाख बंधनों से मुक्त होने का वचन दे दिया। प्रभु बोले, अब तो तुम्हारी सारी इच्छाएं पूरी हो गई हैं, अब तो मुझे घड़े से बाहर निकाल दो। तब कुम्हार कहता है, अभी नहीं भगवान, बस एक अंतिम इच्छा और है, उसे भी पूरा कर दीजिए। और वो यह है कि जो भी प्राणी हम दोनों के बीच के इस संवाद को सुनेगा उसे भी आप चौरासी लाख योनियों के बंधन से मुक्त करोगे। बस ये वचन दे दो तो मैं आपका इस आपको इस घड़े से बाहर निकाल दूंगा। कुम्हार की प्रेम भरी बातों को सुनकर प्रभु श्री कृष्ण बहुत खुश हुए और कुम्हार की इस इच्छा को भी पूरा करने का वचन दिया। फिर कुम्हार ने बाल श्री कृष्ण को घड़े से बाहर निकाल दिया, उनके चरणों में सिर रखकर प्रणाम किया, प्रभु जी के चरण धोए और चरणामृत लिया, अपनी पूरी झोपड़ी में चरणामृत का छिड़काव किया और प्रभु जी के गले लगकर इतना रोए कि प्रभु में ही विलीन हो गए। जरा सोचिए दोस्तों कि जो बाल लीलाएं करते हैं भगवान श्री कृष्ण, सात कोस लंबे चौड़े गोवर्धन पर्वत को अपनी अपनी उंगली में, छोटी उंगली पर उठा सकते हैं, तो क्या वो एक घड़ा नहीं उठा सकते? लेकिन बिना प्रेम रिझे नहीं नटवर नंद किशोर। कोई कितने भी यज्ञ करे, अनुष्ठान करे, कितना भी दान करे, चाहे कितनी भी भक्ति करे, लेकिन जब तक मन में प्राणी मात्र के लिए प्रेम नहीं होगा, प्रभु श्री कृष्ण उसे नहीं मिल सकते दोस्तों। तो ये हमारी वीडियो आपको कैसी लगी, ये कहानी आपको कैसी लगी, कुम्हार ने जो वचन मांगे आपको कैसा लगा, मुझे ज़रूर बताना दोस्तों। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।